अगला जो टॉपिक है वो टॉपिक नंबर है सेवन, that is Uttar Pradesh की नदियाँ। नदियों के उद्गम के स्रोत के आधार पर उत्तर प्रदेश की नदियों को तीन भागों में विभाजित किया जा सकता है। नंबर वन, हिमालय से निकलने वाली नदियाँ, दूसरा गंगा के मैदान से निकलने वाली नदियाँ और तीसरा है प्रायद्वीपीय पठार से निकलने वाली नदियाँ। गंगा और यमुना उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी नदियाँ हैं। इनका बहाव उत्तर में हिमालय तथा दक्षिण में विंध्याचल द्वारा निर्धारित है। उत्तर प्रदेश की अन्य प्रमुख नदियों में घाघरा नदी, गोमती, चंबल, सोन, कर्मनासा, चंद्रप्रभा, रिहंद, बेलन एवं धसान उल्लेखनीय हैं। हिमालय पर्वत से निकलने वाली उत्तर प्रदेश की प्रमुख नदियाँ गंगा, गंडक और राप्ती, रामगंगा, यमुना, काली, शारदा और घाघरा। दूसरा, मैदानी भाग से निकलने वाली उत्तर प्रदेश की प्रमुख नदियाँ गोमती नदी, वरुणा, पांडो, सई, ईशन। तीसरा है प्रायद्वीपीय पठार। तो प्रायद्वीपीय पठार से निकलने वाली जो प्रमुख नदियाँ हैं उत्तर प्रदेश की, सोन नदी है, टोंस है, कन्हार नदी, रिहंद नदी, चंबल है, बेतवा है और केन नदी है। तो ये इम्पोर्टेंट फैक्ट है। तो हिमालय से निकलने वाली जो गंगा नदी है इसके बारे में विशेषता क्या है? तो गंगा नदी का जो उद्गम है कहाँ से है? तो यह गोमुख गंगोत्री हिमनद से निकलती है और उद्गम स्थान पर मुख्य धारा का जो नाम है गंगा का वह भागीरथी होता है। इसके बाद पंचप्रयाग में आप पढ़ते हो, इसमें आपका एक देवप्रयाग आता है। तो संयुक्त धारा जो भागीरथी एवं अलकनंदा है, तो भागीरथी एवं अलकनंदा, भागीरथी जब अलकनंदा में मिलती है तो वह देवप्रयाग में मिलती है, ठीक है। तो संयुक्त जो वहाँ का जो उद्गम स्थान, वहाँ से मुख्य धारा का जो नाम है वह भागीरथी है गंगा का। पंचप्रयाग में आप क्या पढ़ते हो, शॉर्टकट में आप देख लो, जैसे कि गंगोत्री ग्लेशियर है, तो गंगोत्री ग्लेशियर से निकली गंगा, तो यहाँ जो गंगा होगी इसकी जो मुख्य धारा होगी इसका नाम क्या है? भागीरथी, भागीरथी। और अलकनंदा जो निकलती है वो सतोपंथ ग्लेशियर से निकलती है, सतोपंथ ग्लेशियर, सतोपंथ हिमनद से निकली क्या? अलकनंदा, अलकनंदा।
तो अलकनंदा जो निकलती है यहाँ पर जो भागीरथी आकर के अलकनंदा में यहाँ पर मिलेगी, यह होगा देवप्रयाग, देवप्रयाग होगा। तो भागीरथी प्लस अलकनंदा देवप्रयाग में मिलेंगी। और यहाँ से निकलते हुए गंगा निकल जाती है, है ना, गढ़ मुक्तेश्वर आ जाती है, तो यहाँ हरिद्वार एंटर करती है ऐसे। इसके बाद इसी अलकनंदा में जब मंदाकिनी आकर के मिलती है, कौन? मंदाकिनी। तो मंदाकिनी कहाँ पर मिलती है? तो जहाँ पर मंदाकिनी प्लस अलकनंदा, अलकनंदा यहाँ से निकली है तो अलकनंदा निकली और यहाँ से आई क्या? मंदाकिनी। और यहाँ पर जब मिलती है तो ये होता है रुद्रप्रयाग, रुद्रप्रयाग। तो तीन इसके बाएं साइड से यहाँ से जो है निकलती है क्या? धौली गंगा आई, धौली गंगा जो है मिलती है कहाँ पर? यहाँ पर। तो विष्णु प्रयाग होता है, क्या होता है? विष्णु प्रयाग। नंदाकिनी, नंदाकिनी, तो नंदाकिनी जब मिलती है अलकनंदा में तो नंदाकिनी प्लस अलकनंदा मिलकर क्या कहाँ पर बनेंगे? तो नंद प्रयाग होगा, ठीक है। और पिंडारी और पिंडार आकर के जब अलकनंदा से मिलेंगे तो यह हो जाएगा कर्णप्रयाग, कर्णप्रयाग। तो भागीरथी प्लस अलकनंदा देवप्रयाग, मंदाकिनी प्लस अलकनंदा रुद्रप्रयाग, नंदाकिनी प्लस अलकनंदा कर्णप्रयाग, माफ कीजिए नंदाकिनी प्लस अलकनंदा मिलेंगे तो नंदाकिनी नंदप्रयाग होगा, ठीक है। और कर्णप्रयाग जो होगा वह पिंडारी, पिंडारी या पिंडार से मिले तो कर्ण, और धौली प्लस अलकनंदा मिलेगा तो विष्णु प्रयाग होगा। तो पंच प्रयाग हैं, अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो गंगा नदी का उद्गम गंगोत्री हिमनद से निकलती है, वहाँ पर उसका निकलने का जो मुख्य धारा का नाम भागीरथी होता है। भागीरथी आकर के अलकनंदा में मिलती है, तो यह जो है देवप्रयाग में मिलती हैं। गंगा नदी का विस्तार उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड और पश्चिम बंगाल में है। गंगा जो डेल्टा बनाती है वो बंगाल की खाड़ी में बनाती है। और गंगा नदी की लंबाई 1450 किलोमीटर है, जो कि उत्तर प्रदेश की सबसे लंबी नदी है। तो उत्तर प्रदेश की सबसे लंबी नदी कौन सी है? गंगा नदी है, जिसकी लंबाई 1450 किलोमीटर की है। गंगा नदी की तटीय शहर कौन से हैं? तो फर्रुखाबाद, कन्नौज, कानपुर, वाराणसी, प्रयागराज, मिर्जापुर, गाजीपुर आदि हैं। और गंगा नदी उत्तर प्रदेश में अब निकली, वहाँ भागीरथी गंगोत्री हिमनद से भागीरथी के रूप में अलकनंदा से आकर के मिली।
देवप्रयाग में, उसके बाद हरिद्वार होते हुए गढ़मुक्तेश्वर पहुंचती है। इसके बाद उत्तर प्रदेश में जो है किस डिस्ट्रिक्ट से इंटर करती है उत्तर प्रदेश में, तो उत्तर प्रदेश में जो है बिजनौर डिस्ट्रिक्ट से जो है वो उत्तर प्रदेश में प्रवेश करती है। आइए देख लेते हैं गंगा नदी की जो प्रमुख सहायक नदियां हैं, जिसमें उत्तरी किनारे से मिलने वाली जो सहायक नदियां हैं गंगा की वो हो जाएंगी रामगंगा, गोमती है, घाघरा है, गंडक है और कोसी नदी है। जबकि दक्षिण किनारे से मिलने वाली नदियां यमुना नदी है, गंगा की सहायक नदी, टोंस है और सोन नदी है। तो उत्तरी किनारे से गंगा से मिलने वाली नदियां रामगंगा, गोमती, घाघरा, गंडक, कोसी, बागमती हैं तथा दक्षिण किनारे से मिलने वाली नदियां टोंस एवं सोन नदी हैं। बढ़ते हैं आगे। उत्तर प्रदेश के प्रमुख झीलें, उससे पहले जो नदियां उनकी विशेषता देख लेते हैं। और तो गंगा का आपने कवर किया, यमुना। यमुना नदी, यमुना नदी यमुनोत्री हिमनद से बंदरपूंछ के पश्चिमी ढाल से निकलती है। यमुना का जो अपवाह क्षेत्र यानी जो बहती है उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, दिल्ली तथा उत्तर प्रदेश में। यमुना नदी की सहायक नदियां हैं चंबल जो कि इटावा के पास, बेतवा हमीरपुर के पास और केन नदी बांदा भोजहा के पास। यमुना नदी के किनारे अवस्थित प्रमुख उत्तर प्रदेश के शहर हैं मथुरा शहर यमुना नदी के किनारे, वृंदावन, आगरा, इटावा, कालपी, हमीरपुर, कौशाम्बी। तो आपसे कालपी अक्सर पूछ लिया जाता है। यमुना नदी के बाद है राप्ती नदी। राप्ती नदी का उद्गम स्थल है रुकुमकोट नेपाल से। राप्ती की प्रमुख सहायक नदी है रोहिणी नदी। राप्ती का जो संगम होगा वह घाघरा नदी से मिलेगी बरहज नामक स्थान पर देवरिया जिले में। तो यमुना हो गया, गंगा हो गया, राप्ती। अब बात करते हैं घाघरा नदी की। घाघरा नदी, घाघरा नदी का उद्गम स्थल है मापचा चुंगो हिमनद तिब्बत से। घाघरा की सहायक नदियां करनाली, सिख, टीला, सेटी, बेरी, राप्ती, योम छोटी गंडक है। घाघरा नदी का अन्य नाम है सरयू नदी। तो जो घाघरा नदी आगे जाकर के बाराबंकी होते हुए जब इंटर करती है कहाँ? अयोध्या में। तो अयोध्या में ही नाम होता है सरयू। तो सरयू नदी के किनारे अवस्थित प्रमुख नगर है अयोध्या। और घाघरा नदी आगे जा कर के गंगा नदी से छपरा बिहार में क्या है? मिल जाती है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं शारदा नदी की। शारदा नदी का उद्गम स्थल है कुमाऊं हिमालय मिलाम हिमनद से होता है। इसके बाद मैदान में इंटर करती है शारदा नदी ब्रह्मदेव स्थल के निकट। शारदा नदी का जो प्रारंभिक नाम है वह काली गंगा या गौरी गंगा। और शारदा नदी की विशेषता है कि सांप की भांति टेढ़े मेढ़े मार्ग से होकर प्रवाहित तो होती है। और शारदा नदी पीलीभीत उत्तर प्रदेश और नेपाल के मध्य प्राकृतिक सीमा बनाती है और इसका जो संगम है वो घाघरा नदी से मिलती है बरहम घाट के निकट। अगली नदी है गोमती नदी। कौन सी गोमती? गोमती नदी का उद्गम स्थल है फुलहार झील पीलीभीत जिले में। तो फुलहार झील कहाँ से निकलती है? तो फुलहार झील से, जो कि अक्सर आप जानते हो गोमत ताल, ठीक है, कहीं कहीं आपको हो सकता लिखा हो गोमत ताल। तो फुलहार जो झील यानी गोमत ताल से जो है गोमती नदी का उद्गम होता है कहाँ? पीलीभीत जिले में। इसका अपवाह क्षेत्र तो पीलीभीत से निकलती है। पीलीभीत, शाहजहांपुर, लखीमपुर खीरी, सीतापुर, लखनऊ, सुल्तानपुर, जौनपुर एवं गाजीपुर आदि हैं। गोमती नदी के किनारे पर अवस्थित प्रमुख शहर जैसे कि लखनऊ, सुल्तानपुर, जौनपुर आदि, ठीक है। और गोमती नदी की सहायक जो प्रमुख नदियां आप जानते हो, सई नदी है, जोमकाई है, है ना, चूहा, सरयू, गिरी, कल्याणी, कथना, ये सभी क्या हैं? गोमती नदी की सहायक नदियां हैं। संगम जो होता है वो गंगा नदी से गोमती नदी का संगम कैथी गाजीपुर में हो जाता है। अगला फैक्ट है आपका बेतवा नदी और केन नदी से संबंधित। बेतवा नदी, तो बेतवा नदी का उद्गम कुमारा गांव रायसेन मध्य प्रदेश से होता है। उत्तर प्रदेश में बहती जो है बेतवा नदी झांसी डिस्ट्रिक्ट औरैया है, जालौन है, हमीरपुर है। और बेतवा नदी जो है हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट में यमुना नदी से मिल जाती है। सांस्कृतिक जो नाम है बेतवा नदी का वह बेत्रवती नाम है। बेतवा नदी पर स्थित प्रमुख बांध जो कि अक्सर एग्जाम में आपसे पूछा जाता है, राजघाट बांध।
और राजघाट बांध का नाम अन्य है रानी लक्ष्मीबाई सागर। बात करते हैं केन नदी का, तो केन नदी का जो उद्गम है वह कैमूर पहाड़ी है और कैमूर पहाड़ी का जो उपनाम है आप जानते हो कर्णवती, यानी कैमूर पहाड़ी से निकलने वाली है, ठीक है। तो केन नदी जैसे यहाँ पर आप बेतवा नदी का एक सांस्कृतिक नाम देखते हो बेत्रवती, तो केन नदी का जो एक उपनाम है वो है कर्णवती और ये कैमूर की पहाड़ी से निकलती है। केन नदी का जो संगम है वह यमुना नदी से मिल जाती है बांदा डिस्ट्रिक्ट में भोजहा के निकट। आगे बात करते हैं चंबल नदी की। तो चंबल नदी, चंबल नदी का जो उद्गम है वह जनापाव पहाड़ी महू मध्य प्रदेश से होता है। चंबल नदी की विशेषता है इसकी अवनालिका अपर्दन एवं बीहड़ों के लिए प्रसिद्ध है चंबल नदी। चंबल नदी की प्रमुख सहायक नदियां हैं काली, सिंध, पार्वती, बनास। ये सभी किसकी नदियां हैं सहायक? चंबल नदी की सहायक नदियां हैं। और चंबल नदी का जो सीमा निर्धारण है वह मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश तथा राजस्थान के मध्य है। तो चंबल नदी के साथ सीमा बनाने वाले जो राज्य हैं मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और राजस्थान। चंबल नदी पर स्थित जो प्रमुख बांध हैं गांधी सागर बांध, इंपॉर्टेंट गांधी सागर बांध किस नदी पर? चंबल। राणा प्रताप सागर बांध है, जवाहर बांध जो कि चंबल नदी पर लोकेटेड है। और चंबल नदी का जो संगम है वह यमुना नदी से मिल जाती है इटावा जिले में आकर। बात करते हैं टोंस नदी की, तो टोंस नदी का जो उद्गम है वो तारमाकुंड कैमूर श्रेणी मध्य प्रदेश से है और टोंस नदी की प्रमुख सहायक नदी है बेलन। टोंस नदी का संगम गंगा नदी से मिलती है, यह सिरसा प्रयागराज में। और बांध से पहले जो झीलें हैं उनको देख लेते हैं, नदियों से संबंधित तथ्य आपने कवर कर लिए। तो उत्तर प्रदेश की प्रमुख झीलें हैं जो कि कीठम है, सूर सरोवर झील आगरा में लोकेशन है, गौर झील रामपुर में है, बड़ा ताल गोखुर शाहजहांपुर है, बरुआ सागर झील झांसी में है, कुंद्रा समुद्र झील उन्नाव में, मदन सागर झील महोबा में लोकेशन है, टांडा दरी यानी दरार गर्त मिर्जापुर में है, बेला सागर जो कि एक कृत्रिम झील है ये महोबा डिस्ट्रिक्ट में है, बलिया, बलिया में झील जो है सुरहा ताल है, लखनऊ में प्रसिद्ध झील करेला है, तो करेला झील कहाँ है? लखनऊ में। समसपुर झील कहाँ है? रायबरेली है। राधा कुंड कहाँ? मथुरा में है। बल्लापारा झील कानपुर में है। राजा का बांध झील कहाँ पर है? सुल्तानपुर में है। औंधी ताल जो है यह वाराणसी में है, तो औंधी ताल आपको पूछा जाता है अक्सर, मोती झील पूछा जाता है, तो कानपुर शहर।
समसपुर झील, ये सब आप पढ़ते हो। सुरहा ताल पूछ लिया जाता है। गोखुर झील शाहजहांपुर कीठम पूछा ही जाता है। तो ये सभी झीलें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। अगला आप देख लो चित्तौरा झील। तो चित्तौरा झील जो है यह बहराइच में है। दरवन झील अंबेडकर नगर में है। रामगढ़ ताल तो अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, रामगढ़ ताल गोरखपुर की है। शेखा झील अलीगढ़ में है। तो आपने प्रमुख नदियां देखा और प्रमुख झीलें देखी। आप उत्तर प्रदेश के प्रमुख बांध देख लेते हैं। झांसी जिले में स्थित प्रमुख बांध हैं परीक्षा बांध। तो परीक्षा बांध किस नदी पर बना है? बेतवा नदी पर। पथराई बांध जो कि पथराई और सुखनाई नदी पर बना हुआ है। माता टीला बांध तो यह भी बेतवा नदी पर है। सुकमा डुकमा बांध यह बेतवा नदी पर है। तो सुकमा डुकमा, माता टीला और परीक्षा राजघाट ये सभी आपको बेतवा नदी पर मिलेंगे। जबकि पथराई जो होगा वह नाम से ही पथराई और सुखनाई नदी पर बना हुआ बांध है। आगे देखते हैं मिर्जापुर में बांध जो प्रमुख है, जिरगो नदी पर बना हुआ है जिरगो बांध। अहरौरा बांध गराई नदी पर बना हुआ है। मेजा बांध इंपॉर्टेंट पूछा जाता है तो यह बेलन नदी पर है। अधवा बांध अधवा नदी पर है। सिरसी बांध जो है ये बखेर नदी पर बना हुआ है। ललितपुर में स्थित प्रमुख बांध हैं जामिनी बांध जामिनी नदी पर है। रोहिणी बांध रोहिणी नदी पर। शहजाद बांध शहजाद नदी पर। गोविंद सागर जो है ये शहजाद नदी पर है। सजनाम बांध सजनाम नदी पर और राजघाट बांध बेतवा नदी पर है। तो राजघाट अक्सर एग्जाम में आपसे पूछा जाता है। इसके बाद अन्य प्रमुख बांध हैं उत्तर प्रदेश के, जैसे कि गढ़वा जो बांध है यह चित्रकूट जिले में है। मुसाखंड मुसाखंड बांध चंदौली जिले में कर्मनाशा नदी पर बना हुआ है। कन्हर बांध सोनभद्र जिले में कन्हर नदी पर है। चंद्रप्रभा बांध चकिया चंदौली में चंद्रप्रभा नदी पर है। सलारपुर बांध जो कि महोबा में कदरिया नदी पर बना है। मौदहा बांध है हमीरपुर में बिरमा नदी पर। दोस्त इस तरह आपने प्रमुख नदियां, झीलें और प्रमुख बांध कवर कर लिए हैं। अब अगला जो टॉपिक है वह टॉपिक नंबर है एट, उत्तर प्रदेश की प्रमुख बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाएँ। तो प्रमुख नदी घाटी परियोजना नंबर वन आप देख रहे हैं राजघाट बाँध परियोजना है, जो कि राजघाट बाँध परियोजना से लाभान्वित होने वाले जो होंगे उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश की संयुक्त परियोजना है और राजघाट बाँध परियोजना बेतवा नदी पर बनी हुई है। रामगंगा परियोजना है, तो रामगंगा जो परियोजना है यह उत्तर प्रदेश के बिजनौर जिले के निकट कालागढ़ उत्तराखंड में स्थित है। गोकुल बैराज परियोजना है, जो कि अक्सर एग्जाम में आपसे पूछ लिया जाता है, गोकुल बैराज परियोजना। तो गोकुल बैराज परियोजना मथुरा में लोकेटेड है, यमुना नदी पर बना है और बिल्कुल ये आपसे पूछा जाता है किस लिए है, तो ये एक पेयजल विद्युत परि पेयजल जो है ये परियोजना है, पेयजल, पेयजल के लिए है, जो कि अक्सर यही पूछा जाता है आपसे। इसके बाद गंडक परियोजना है, तो गंडक परियोजना उत्तर प्रदेश एवं बिहार जो कि नेपाल भी इसमें सम्मिलित है। गोविंद बल्लभ पंत सागर परियोजना, तो गोविंद बल्लभ पंत सागर प्रमुख जो नदी घाटी परियोजनाओं में है और यह पिपरी सोनभद्र में स्थित है। अब आइए गंडक परियोजना से लाभान्वित होने वाले उत्तर प्रदेश के प्रमुख जिले हैं, तो गोरखपुर, महाराजगंज, कुशीनगर और देवरिया गंडक परियोजना से लाभान्वित होने वाले उत्तर प्रदेश के प्रमुख जिले हैं। अब आइए अगला टॉपिक देखते हैं। टोटल तैंतीस टॉपिक कवर कर रहे हैं और टॉपिक नंबर नौवां है ये उत्तर प्रदेश की विद्युत परियोजनाएँ। तो उत्तर प्रदेश में विद्युत क्षमता इकतीस जुलाई 2022 तक कुल जो संस्थापित क्षमता है वह इकतीस हजार तीन सौ सात दशमलव दो नौ मेगावाट की है, जिसमें तो कुल संस्थापित जो क्षमता है कितने मेगावाट की है, तो यह इकतीस हजार तीन सौ सात दशमलव दो नौ मेगावाट। तापीय ऊर्जा पच्चीस हजार आठ सौ बयासी दशमलव एक चार मेगावाट। परमाणु ऊर्जा चार सौ चालीस मेगावाट है। जल विद्युत का देखेंगे तो जल विद्युत ऊर्जा जो है यहाँ पर पाँच सौ एक दशमलव साठ मेगावाट है और वहीं पर नवीकरणीय ऊर्जा जो क्षमता है वह चार हजार चार सौ तिरासी दशमलव छः पाँच मेगावाट की है। तो उत्तर प्रदेश में आप देख रहे हैं कुल संस्थापित ऊर्जा कितनी है, इकतीस हजार तीन सौ सात दशमलव दो नौ मेगावाट है, जिसमें टोटल जो है तापीय ऊर्जा से कितना है पच्चीस हजार समथिंग है, जल से जो है पाँच सौ एक है और चार सौ चालीस परमाणु ऊर्जा का है और इसमें इकतीस में देखेंगे तो चार हजार चार सौ तिरासी दशमलव छः पाँच जो है मेगावाट नवीकरणीय ऊर्जा है। कुल कितनी है, इकतीस हजार तीन सौ सात दशमलव दो नौ मेगावाट। आगे बढ़ते हैं।
बात करते हैं राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम एनटीपीसी द्वारा उत्तर प्रदेश में संस्थापित संयंत्र। तो अक्सर एग्जाम में आपसे पूछ लिया जाता है कि निम्नलिखित में से कौन एनटीपीसी द्वारा संस्थापित संयंत्र है या संयंत्र नहीं है, तो आपको मालूम होना चाहिए। तो एनटीपीसी द्वारा उत्तर प्रदेश में स्थापित संयंत्र में सिंगरौली जो कि सोनभद्र में स्थापित है, रिहंद भी सोनभद्र में है, औरैया औरैया डिस्ट्रिक्ट टांडा जो है अम्बेडकर नगर में है और दादरी गौतम बुद्ध नगर में स्थापित जो है ये राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम है। अब इसमें भी आपसे पूछा जाता है, ऊंचाहार रायबरेली में है, तो इसमें आपसे पूछा जाएगा कौन सा गैस आधारित है और कौन सा कोयला आधारित है। तो औरैया जो है ये आपका क्या है, गैस आधारित संयंत्र होगा। इसके अलावा गैस प्लस कोयला, गैस प्लस कोयला आधारित जो है दोनों, ठीक है, वो कौन है, तो दादरी। तो दादरी जो है गैस प्लस कोयला दोनों है, औरैया गैस आधारित संयंत्र है, बाकी जो बचते हैं आपके वो कोयला आधारित संयंत्र हो जाती है। तो औरैया गैस आधारित है, दादरी गैस एवं कोयला आधारित है तथा शेष कोयला आधारित ताप संयंत्र है। अगला फैक्ट आ रहा है कि उत्तर प्रदेश की राज्य विद्युत उत्पादन निगम के ताप विद्युत संयंत्र जो कि निर्माणाधीन सहित इसमें इंक्लूड है। तो अनपरा अनपरा जो ताप विद्युत संयंत्र है या सोनभद्र डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है, यह गवर्नमेंट हो जाएंगी आपकी एनटीपीसी द्वारा है। तो उत्तर प्रदेश राज्य के हैं ये विद्युत उत्पादन निगम के। तो अनपरा सोनभद्र में, हरदुआगंज अलीगढ़ में है, ओबरा सोनभद्र में है, परीक्षा आपका झांसी में है, परीक्षा बांध याद आ रहा होगा झांसी बेतवा नदी पर, पनकी कानपुर में है और जवाहर जो है ये आपका एटा में है। तो इस तरह आपने टॉपिक नंबर नाइन कंप्लीट किया, that is Uttar Pradesh की बहुउद्देशीय जो विद्युत परियोजनाएं रही हैं।